ये जो वायर है ना, बहुत इधर अभी बाद में लिख लीजिएगा, ठीक है, हम पहले उधर बता देते हैं, उसके बाद जो है उसको आराम से लिख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इस चीज को समझिएगा कि जो है आखिर ये जो हमने बात किया कि आगे क्यों है। जैसे देखिए ये हो गया आपका जीरो डिग्री है ना, जीरो डिग्री जो है आपका लॉन्गिट्यूड हो गया ये, यानी देशांतर। अब जो है अगर हम इधर पूरब में जाते हैं तो कहां तक जाएंगे सर, 180 डिग्री तक जाएंगे, हाँ कि ना, 180 डिग्री ईस्ट तक जाएंगे। और इधर अगर हम जाएंगे तो कहां तक जाएंगे आपका, 180 डिग्री वेस्ट तक जाएंगे, 180 डिग्री वेस्ट तक जाएंगे। अब यहां पर समझिएगा, पृथ्वी का जो घूर्णन होता है, पृथ्वी का घूर्णन वो कैसा होता है आपका, ये होता है आपका पूर्व से पश्चिम होता है, ठीक है, पूर्व से पश्चिम होता है, है ना, जो है आपका ईस्ट टू वेस्ट, कि पश्चिम से पूर्व होता है, पश्चिम से पूर्व होता है, ठीक है, ये थोड़ा सा ये हो गया। तो ये जो है आपका वेस्ट टू ईस्ट, पश्चिम से पूर्व होता है। अब यहां पर समझने की कोशिश करेंगे, ये जो वेस्ट टू ईस्ट होने के कारण से, यानी जो है इधर से जो है आपका इधर की ओर जाता है, ठीक है, जैसे ये है तो ये ऐसे घूमता है, है ना। अब इस कारण से अगर आप देखेंगे तो ये जो जीएमटी लाइन है, इसी को जो है ग्रीनविच मीन टाइम कहा जाता है, जो कि लंदन के ग्रीनविच शहर से गुजरती है। अब अगर हम इसके इधर जाते हैं, मतलब जो है अगर हम ईस्ट की ओर जाएंगे यानी पूर्व की ओर जाएंगे, चलिए हिंदी में ही लिखते हैं, अगर हम यहाँ पे पूर्व की ओर जाते हैं तो समय किस में होता है आपका, समय प्लस में होता है। और अगर हम इस लाइन के अगर पश्चिम जाते हैं, पश्चिम, तो समय क्या होगा यहाँ पर, समय जो है आपका माइनस में होगा, ठीक है। क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि पृथ्वी का घूर्णन किधर से किधर होता है आपका, पश्चिम से पूर्व की ओर होता है। अब आप समझेंगे यहाँ पे समय प्लस में कितना जाएगा सर, तो ये चीज समझेंगे, सॉरी ये जो है इसको थोड़ा सा ये, ये कहां से होता था छोटा, ये ऐसे ही डायरेक्ट होता है ना, नहीं हो रहा है इसमें ना, पता नहीं किसमें होता था, अब ध्यान नहीं आ रहा है। चलिए कोई बात नहीं, हम यहाँ पे आपको बता देते हैं। अगर मान लेते हैं कि एक डिग्री बराबर कितना होता है सर, पृथ्वी को घूमने में लगता है कितना आपका, चार मिनट का समय लगता है। तो पंद्रह डिग्री घूमने बराबर में कितना लगेगा आपका, सिक्सटी मिनट, यानी जो आपका वन आवर लगेगा।
ऐसे ही जो अगर 360 डिग्री घूमेगा तो 24 घंटे लगेंगे। तो अगर मान लेते हैं इस जीएमटी के अगर हम 15 डिग्री अगर पूर्व में जाते हैं, ठीक है, तो कितने घंटे का अंतर होगा? अगर यहाँ पे मान लेते हैं रात के 12 बज रहे हैं तो यहाँ पर कितना हो रहा होगा आपका, यहाँ पे बज रहा होगा 1 एम हो रहा होगा, हाँ कि ना। अब यहाँ पे समझिएगा इस चीज को, ये जो है समय प्लस में होता है, इसलिए यहाँ पे क्या बोलते हैं आपका, इसको कहा जाता है पोस्ट मेरिडियन बोलते हैं और इसको कहा जाता है एंटी मेरिडियन कहते हैं। जैसे ये चीज तभी पता चलेगा जब आप एक तरह से यहाँ पे बजाएंगे कितना आपका, दोपहर का 12 बजाएंगे, ठीक है। तो इधर क्या होगा आपका, एम होगा, और इधर क्या होगा आपका, पीएम होगा। खैर अगर मान के चलिए यहाँ पे जो है आपका 12 12 आवर्स हो रहे हैं, मतलब इंटरनेशनल टाइम के अकॉर्डिंग 12 बज रहे हैं, तो यहाँ पे कितना हो रहा होगा आपका, ये हो रहा होगा आपका 1 आवर्स हो रहा होगा, यानी जो है आपका 1 बज रहा होगा, ठीक है। अगर इसको ऐसे ध्यान नहीं रखना हो तो एकदम सिंपल ध्यान रखिए, ठीक है, नहीं तो पता चला कि कंफ्यूज हो रहे हैं। रात के क्या हो रहा है आपका, यहाँ पे 12 बज रहा है, यहाँ पे कितना हो रहा होगा आपका, 1 बज रहा होगा, है ना, उसी 1 घंटा आगे। अब एक बात बताइए, 1 डिग्री बराबर होता है आपका 4 मिनट, तो यहां से लेकर यहां तक का अंतर कितना होगा, 180 डिग्री का अंतर है। 1 डिग्री बराबर 4 मिनट, तो जो है आपका 180 डिग्री बराबर कितना होगा सर, 12 घंटा होगा, है ना। तो यहाँ पे जो है आपका 12 आवर्स का एक तरह से क्या है डिफरेंस देखने मिलेगा। यहाँ पे रात का 12 बज रहा है तो यहाँ पे क्या होगा आपका, दिन का 12 बजेगा, हाँ कि ना, दोपहर का एक तरह से दिन हो रहा होगा। अगर आप इसको उल्टा कर लें तो ज्यादा आपको अच्छे से समझ में आ सकता है। अगर यहाँ पे दिन का 12 बज रहा है, यहाँ पे रात का 12 बजेगा, हाँ कि ना, रात का 12 बजेगा। अगर हम इधर पश्चिम में आते हैं तो पश्चिम में अगर यहां पर भी देखिएगा 12 घंटे का अंतर होगा, 12 आवर्स का अंतर होगा। यहां पर अगर देखिए दिन का 12 बज रहा है तो यहां पर भी 12 बजेगा, लेकिन कौन सा आपका, ये बजेगा आपका रात का अंतर। आप समझिएगा इस चीज को। मान लेते हैं हम कहां पे हैं सर, हम हैं आपका जो है 82 एंड हाफ डिग्री जो है आपका ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड में है। तो हमारे यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है आपका, या फिर अंतर कितना है आपका, ये अंतर पड़ता है आपका प्लस फाइव थर्टी आवर्स का, ठीक है। क्यों प्लस फाइव थर्टी आवर्स का, क्योंकि ग्रीनविच के किधर हम लोग पूर्व में हैं। अब यहां पे समझिएगा कि अगर ये 180 डिग्री, आज हमारे यहां की बात कर रहे हैं, हमारे यहां पे आज कौन सा दिन है, आज मंडे है, ठीक है। इस जगह पे अगर आप देखिएगा तो मंडे है, ठीक है। लेकिन ये जो है इधर वाला जो रात का 12 बज रहा है, जैसे हमारे यहाँ पे जो है मानते हैं रात का आज 12 बजा होगा, तो उससे अगर हम पीछे जाएंगे 24 घंटा पीछे, क्योंकि यहाँ 12 घंटा और ये 12 घंटा, 24 घंटा पीछे जाएंगे तो यहाँ पे कौन सा हो रहा होगा, यहाँ पे है आपका कौन सा, संडे का दिन पड़ता है।
ठीक है, कौन सा होगा? संडे का दिन होगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा चीजों को याद रख सकते हैं। अब चूंकि ये जो इंटरनेशनल डेट लाइन कहलाता है, ये कभी बात करेंगे हम इसके बारे में। अगर इस साइड में क्या है आपका, इस साइड में है आपका संडे, तो जनरली ध्यान रख लीजिएगा इधर आपका कौन सा है, यहाँ पे सर, यहाँ पे आपका रूस का पार्ट है और यहाँ पे कौन सा आपका, इधर अलास्का है। ठीक है, आप इस मैप पे देख सकते हैं, जैसे ये वाला पार्ट कौन सा आपका अलास्का का है, उधर वाला पार्ट कौन सा आपका रूस का है। दोनों को ज्वाइन करेंगे सामने सामने आएगा ना, वो दोनों ग्लोब में है। अब अगर आप देखिएगा रसिया में आपका मंडे हो रहा है तो अलास्का में कौन सा हो रहा है आपका, संडे हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे दोनों जगह रात का बारह बज रहा है, लेकिन एक जगह संडे का रात का बारह बज रहा है, एक जगह मंडे के रात का बारह बज रहा है। तो अगर हम रसिया से अलास्का चले जाते हैं कितने घंटे का अंतर होगा आपका, चौबीस घंटे का। और अगर मानते हैं अलास्का से अगर हम रसिया आते हैं तो भी कितने घंटे का अंतर होगा आपका, चौबीस घंटे का होगा। लेकिन रूस से अगर हम अलास्का जाते हैं तो माइनस एक दिन करेंगे, और अगर अलास्का से हम रसिया आते हैं तो प्लस क्या करेंगे आपका, एक दिन करेंगे। तो ये चौबीस घंटे का अंतर होता है। तो हमेशा ध्यान रख लीजिएगा, किसी भी अक्षांश देशांतर रेखा के अगर हम पूर्व में जाते हैं समय प्लस में होता है, और उसके पश्चिम में जाते हैं समय क्या होता है आपका, माइनस में होता है। समय जो है माइनस में होता है। तो इसीलिए देखिएगा, अगर मानते हैं कि जो है आपका गुजरात जो है कहाँ पे है, गुजरात जो है आपका अड़सठ डिग्री पर है, और जो है आपका जो अरुणाचल प्रदेश कहाँ पे आपका संतानवे डिग्री पर है, तो आगे कौन होगा आपका, आगे कौन होगा, अरुणाचल प्रदेश होगा। ठीक है, गुजरात क्या होगा आपका, पीछे होगा। तो इसीलिए देखिएगा अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्योदय और सबसे पहले सूर्यास्त होगा, जबकि गुजरात में सबसे बाद में सूर्योदय और सूर्यास्त होता है। ठीक है, दो घंटे का अंतर आपको ये देखने को मिलेगा, ये चीज ध्यान रख लीजिएगा। चलिए आते हैं अब जो हम लोग एक तरह से लिख रहे थे उस वाले पार्ट में। तो यहां पर देखेंगे कि ग्रीनविच माध्य समय से साढ़े पांच घंटा आगे है। आगे क्यों है मालूम है ना, क्योंकि हम ग्रीनविच से ही आगे हैं, और किसी भी देशांतर रेखा से आगे होने का मतलब वो समय में भी क्या होगा आपका, आगे होगा। ठीक है, पांच राज्यों से होकर ये पास होता है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ये चीज ध्यान रख लीजिएगा। हाँ,
वो जो इसकी वो अड़सठ डिग्री सात मिनट है या सात सेकंड है?
सात मिनट है वो।
सर जैसे कि तो आप बताए थे कि चार डिग्री बराबर एक मिनट होता है, सॉरी चार मिनट बराबर।
अब आते हैं हम उस वाले पे भी आते हैं, पहले इसको लिख लीजिए। वो जो कंफ्यूजन है ना वो एक अलग चीज है। हम क्या बोले कि पृथ्वी को एक डिग्री घूमने में कितना समय लगता है, चार मिनट का समय लगता है। पृथ्वी को अपने एक्सिस पर एक डिग्री घूमने के लिए कितना समय लगेगा, चार मिनट का समय लगता है। ये जो मिनट है ये अलग मिनट है। जैसे ये कौन सा मिनट है, तो ये है आपका, जैसे ध्यान दीजिएगा, ये मिनट कौन सा है? तो देखिए एक डिग्री बराबर कितना होता है सर? एक डिग्री बराबर होता है आपका कितना? साठ मिनट होता है। कितना होता है? साठ मिनट होता है। ठीक है, एंगल को हम तीन तरीके से दिखा सकते हैं, डिग्री में, मिनट में और सेकंड में। उसी तरह से एक मिनट बराबर कितना होगा आपका? सिक्सटी सेकंड होता है। अब देखिए एक डिग्री बराबर होता है, ध्यान दीजिएगा, एक डिग्री बराबर होता है आपका एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर, यानी जो है आपका दो अक्षांश के बीच का जो डिफरेंस होता है, ठीक है, वो कितना होता है? एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर होता है। उसी तरह से अगर हम एक मिनट बराबर निकालेंगे तो क्या करेंगे, इसको साठ से डिवाइड करेंगे, करेंगे ना, तो ये कितना आएगा आपका 1.852 किलोमीटर होता है। और ये नंबर आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, ये है दरअसल क्या आपका one nautical mile, nautical mile यानी एक समुद्री दूरी है ये, ठीक है। तो जब आप एक तरह से दो अक्षांशों के बीच के डिफरेंस को, ठीक है, देखेंगे तो वो कितने का अंतर होता है, एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर। इसी को कटिबंध कहा जाता है। ये जो एरिया होगा ना, जैसा मानते हैं ये एक डिग्री है, ये दो डिग्री है, तो इसके बीच का जो ये एरिया है क्या कहलाएगा, ये ये कटिबंध कहलाएगा। ये छोटे छोटे साठ हिस्सों में बटा हुआ है, वही कहलाता है आपका मिनट। समझे कि नहीं समझे? थोड़ा दिमाग पे जोर देना पड़ेगा, नहीं समझ रहे तो पूछ लीजिएगा, है ना, तो दूसरे तरीके से बात करेंगे हम फिर। ये लिखना नहीं है, ये सब तो आपका वर्ल्ड फिजिकल वगैरह जब आप पढ़ते हैं वहां पे आपको जानना होता है, यहाँ पर नहीं। तो वो पांच राज्य कौन कौन से हैं जहां से होकर जो है आपका, ठीक है, जो आईएसटी पास होता है, तो वह है आपका कौन सा, वो है आपका उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। दो ऐसे राज्य हैं जो कॉमन राज्य हैं जहां से होकर कर्क रेखा और जो है आपका Indian Standard Time दोनों पास होती है, वह आपका मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़। तो ऐसा सवाल पूछा जा सकता है कि कौन से राज्य ऐसे हैं जो जहां से होकर कर्क रेखा और भारतीय मानक समय दोनों गुजरती है, तो वह आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। आगे बढ़े, देख लिए ना, ठीक है। अब ये जो Indian Standard Time है, ठीक है, इसको दरअसल जो है आपका जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा जो अपनाया गया था, यानी साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर, वो अपनाया गया था पहली जनवरी को उन्नीस सौ छह ईस्वी में, राइट। तो उससे पहले जो है एक तरह से सबके जो अलग-अलग किंगडम हुआ करते थे, है ना, उससे पहले क्या उस समय भी हुआ करते थे, वो किंगडम अपनी अपनी एक तरह से मानक समय का यूज करते थे।
ठीक है, अपने अपने तरीके से। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1 जनवरी 1906 ईस्वी को जो है एक तरह से इसको लागू किया और जो है ये साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो लॉन्गिट्यूड है, जो कि मिर्जापुर उत्तर प्रदेश से एक तरह से गुजरता है। अब time difference between Mirzapur and the Royal Observatory in Greenwich is exactly five hour thirty minute. Royal Observatory का मतलब लंदन का जो ये है, ठीक है, उसको, उसकी हम बात कर रहे हैं। लंदन का जो ग्रीनविच शहर है वहां से तो कितने घंटे का अंतर है? साढ़े पांच घंटे का अंतर है। ये तो ऑलरेडी हमने बात किया है, बाकी आपको इसमें कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। हाँ, इसमें आप सेंट्रल ऑब्जर्वेटरी का नाम याद रख सकते हैं। बाकी ये चीज ध्यान रख लीजिए, रख सकते हैं कि जो वर्तमान यानी जो हमारा भारत है उसने कब इसको अपनाया, तो ये 1947 में ब्रिटिशर्स ने लागू किया था। कब? 1906 में ही। लेकिन भारत सरकार ने इसको कब अपनाया आपका? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, जब भारत की आजादी हुई। और जो है जो यूटीसी है या यूनिवर्सल टाइम जो है वहां से कितना अंतर है? साढ़े पांच घंटे का, ये ऑलरेडी आपको पता है। कौन सा लॉन्गिट्यूड है? साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर। कहां से पास होता है? मिर्जापुर उत्तर प्रदेश से। और जो केंद्रीय एक तरह से वेधशाला है वो कहाँ पे आपका? शंकरगढ़ फोर्ट, इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश में पड़ता है ये। तो ये केवल ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। केंद्रीय वेधशाला सेंट्रल ऑब्जर्वेटरी, ये केवल अलग से याद रख लीजिएगा। शंकरगढ़ फोर्ट, इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश, ठीक है। बस वो एक लाइन लिख लीजिएगा और क्या, बाकी कुछ अलग से याद रखने की जरूरत नहीं है। <clears throat> ये सारे के सारे फैक्ट्स हैं जो कि आपको रट्टा ही मारना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं। कुछ चीजें हैं समझने लायक जो कि अगर समझ गए तो अच्छी बात है, है ना। चलिए आगे आते हैं। ये सब केवल एक ही लिखिएगा, केंद्रीय वेधशाला, शंकरगढ़ किला, इलाहाबाद या प्रयागराज, उत्तर प्रदेश।